नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं SBI Contra regular fund के बारे में। ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है और एक कॉन्ट्रा कैटेगरी के अंतर्गत आता है। अगर इसके एनुअलाइज रिटर्न की बात करें तो एक साल का रिटर्न चौदह परसेंट है, तीन साल का रिटर्न तीन दशमलव तीस दशमलव सात प्रतिशत है, पाँच साल का रिटर्न साढ़े चौदह परसेंट के आसपास है। साइज की बात करें तो इस फंड का साइज है पाँच हज़ार आठ सौ सत्ताईस करोड़। अगर इसके रेटिंग की बात करें तो यहाँ पर वैल्यू रिसर्च ने इसे five up, five up to five rating दी है। यहाँ पर अगर मॉर्निंग स्टार की बात करें तो इन्होंने कोई भी रेटिंग इसको नहीं दी है। क्रिसिल की बात करें तो क्रिसिल ने भी इसे पाँच अब्लिक पाँच की रेटिंग दी है। हमने एनुअलाइज रिटर्न की अभी बात कर ली है कि एक साल का रिटर्न चौदह परसेंट है। अगर इसके फंड के परफॉर्मेंस की बात करें तो अगर बेंचमार्क के कंपैरिजन में इसने डबल आपको रिटर्न दे के दिया है। अगर बेंचमार्क का रिटर्न सोलह परसेंट है तो इस फंड ने आपको तीस परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर यहाँ पर चार्जेस की बात करें तो लेस देन एक परसेंट का आपको चार्जेस देना होगा। आफ्टर एक साल के बाद ज़ीरो परसेंट आपको यहाँ पर रिडेम्पशन चार्जेस देना होगा। अगर यहाँ पर टैक्स इम्प्लीमेंटेशन की बात करें तो एक साल से कम टाइम पीरियड में अगर आप ये फंड को एग्जिट करते हो तो आपको पंद्रह परसेंट के हिसाब से आपको टैक्स देना पड़ेगा, जिसे शॉर्ट टर्म गेन टैक्स बोलते हैं। और अगर एक साल के बाद अगर आप सेल करते हैं इसे तो आपको दस परसेंट लॉन्ग टर्म गेन देना पड़ेगा। एक लाख तक का जो आपका प्रॉफिट है उसे एग्जिम कर लिया जाएगा। अगर यहाँ बात करें तो एंजल ब्रोकिंग आपसे ज़ीरो चार्ज करती है। अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो ये हाँ हाँ ये जो कैटेगरी है हाईली रिस्की प्रोफाइल वाला म्यूचुअल फंड है, क्योंकि इसका मेजोरिटी ऑफ स्टॉक्स इक्विटी या शेयर में इन्वेस्ट किया जाता है, तो इसका जो मॉडरेट हाईली हम इसको मान सकते हैं, ये रिस्की है। अगर बात करें होल्डिंग पैटर्न की तो यहाँ पर इन शेयरों की कैटेगरी आप देख सकते हो, सबसे ज़्यादा ट्रेप्स में, फिर एलगी इक्विपमेंट में दिया गया है छः दशमलव एक परसेंट, चार दशमलव तीन परसेंट एक्सिस बैंक में, चार तीन दशमलव नौ परसेंट एच डी एफ सी में, तीन दशमलव सात परसेंट इन्फोसिस में। इस तरह से सारे शेयरों में इन्होंने अपना होल्डिंग पैटर्न बनाया है। इनके फंड साइज की बात करें तो पाँच हज़ार आठ सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास है। अगर इसकी कैटेगरी की बात करें तो इक्विटी म्यूचुअल फंड है और एक ग्रोथ टाइप का म्यूचुअल फंड है। अगर इस फंड की बात करें तो दिनेश जी इसके दिनेश बालाचंद्रन इसके फंड मैनेजर है जो 2018 से कार्यरत है। ठीक है, तो ये फंड जो इंस्पेक्शन शुरू हुआ था, ये इस फंड की जो शुरुआत हुई थी चौदह जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुई थी। और इसका जो बैंक बेंच मार्क है, यानी इस फंड को अगर कंपेरिजन करना होगा आपको तो आपको S N P B S C पाँच सौ के से आपको कंपेरिजन करना पड़ेगा। अगर इसके एक्सपेंस रेशो की बात करें तो अभी काफ़ी हाई है, two point two eight percent इसका एक्सपेंस रेशो है। और इस तरह से आप इस SBI contras fund में अपना निवेश कर सकते हो, क्योंकि इसका काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे शेयर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.